नवरात्र में बुलेट पर सवार होकर मोदी को तीसरी बार पीएम बनाने को लेकर तमिलनाडु से संगमनगरी आए मां राजलक्ष्मी मंदा देवी। उपासना का पर्व चैत्र नवरात्र पूरे देश में मनाया जा रहा है। ऐसे लोगों के घरों में दस्तक दे रही बुलेट रानी। बुलेट पर सवार होकर नरेंद्र मोदी को तीसरी बार पीएम बनाने के लिए तमिलनाडु से चलकर प्रयागराज पहुंची मां राजलक्ष्मी मंदा। चैत्र नवरात्र में देवी शेर पर सवार होकर भक्तों के घरों में पधारे, ऐसी मनोकामना सभी भक्तों की रहती है। तो वहीं मां राजलक्ष्मी मंदा महिलाओं की बेहतरी से प्रभावित होकर देश की संप्रभुता अक्षुण्ण रहे और देश में राष्ट्रवाद की अलख जलती रहे, इसको लेकर नरेंद्र मोदी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने को लेकर लोगों के बीच जाकर मोदी की गारंटी देश के लोगों को बताने का काम बुलेट चलाकर लोगों से मिलकर कर रही है। प्रयागराज में बीजेपी कार्यकर्ताओं के साथ लोगों ने इनका भव्य स्वागत किया। भारत माता के जयकारों से इलाके गूंजायमान करने का काम लोग इनके पहनावे और बुलेट की सवारी को देखकर कर रहे हैं। भारतीय नारी की पारंपरिक वेशभूषा पहने अपनी संस्कृति को बताने का काम तो कर रही है, जबकि दूसरी ओर आधुनिकता का परिचय देते हुए बुलेट की सवारी कर लोगों को ये साफ संदेश दे रही है कि भय मुक्त वातावरण पूरे देश में देने वाले को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाना होगा, जिसके चलते ये लोगों जनसमर्थन जुटाने की अपील कर रही है। देश के 15 राज्यों के सफर को तय कर 21,000 किलोमीटर चलकर 65 दिन में तमिलनाडु से दिल्ली पहुंचने का संकल्प 12 फरवरी 2024 से लेकर चली है, जो 18 अप्रैल 2024 को दिल्ली में पहुंचकर समाप्त करेगी।
Vote for Modi, vote for nation नारा के साथ तमिलनाडु मदुरई से दिल्ली तक 21,000 किलोमीटर 65 दिन मैं बुलेट मोटर बाइक चला रही हूँ और इसमें एकमात्र नारा और एकमात्र संदेश पूरा देशवासियों के लिए है, एक समृद्ध भारत के लिए, विकसित भारत के लिए तीसरी बार नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बनना है। और सब जनता से मेरा यही निवेदन है कि ज़्यादा से ज़्यादा मतदान करके इस बार नरेंद्र मोदी जी का जो नारा है, अब की बार 400 पार, 400 पार करा के अखंड भारत के लिए।